Most powerful dark psychological technique के बारे में बात करें तो आजकल इससे बिजनेसमैन, लीडर्स और पॉलिटिशियन इसे यूज करते हैं। दरअसल इसे कहते हैं फियर मॉन्गरिंग डार्क टेक्निक्स। इसमें क्या होता है कि इसमें डर दिखाकर, डर फैलाकर, सामने वाले के इमोशन से खेल कर अपना काम निकलवा लेना होता है। हिटलर ने भी यही चीज की थी कि ज्यूज का डर दिखाकर और डर फैलाकर उनको देश के लिए खतरा बताया था। आजकल पॉलिटिशियंस और रिलीजियस लीडर भी दूसरे रिलीजन के बारे में डर दिखाकर फैलाकर अपना काम निकलवा लेते हैं।
अगर तुझे लग रहा है कि तुझे कोई देख रहा है बहुत टाइम से, तो एक टिप है मेरे पास। तू एक हाथ अपने मुंह के सामने लाके उबासी की एक्टिंग कर और देख कि जो बंदा तुझे देख रहा है वो भी करता है, तो इसे यह कंफर्म हो गया कि वो तुझे ही देख रहा है। उसको परेशान करने के लिए तू उसके फॉरहेड या जूते की तरफ देख और उसके फेस पे देखकर छोटी सी स्माइल दे। एक आईब्राउ को ऊपर उठा और देख उसके तरफ। वो बंदे को थोड़ा अजीब लगेगा और कंफ्यूज में आ जाएगा कि तू उसको देखकर ऐसा क्यों कर रहा है। उसके बाद वो बंदे को तेरे में कोई इंटरेस्ट नहीं होगा, क्योंकि उसे पता लग गया कि तू अब उससे देख रहा है और वो नहीं चाहेगा कि तुझे वापस देखकर कोई झगड़ा मोड़ ले लूं। तूने अब वो बंदे को परेशान किया और तू एक स्टेप आगे आ गया मैनिपुलेशन को माहिर करने में। फॉलो कर और आगे आने के लिए रिसर्च साइको को।
डार्क सिडक्शन टेक्निक्स जो किसी को भी आपके पीछे पागल करवा सकती है। नंबर वन, जब भी कोई आपसे मिलने की कोशिश करे उसे दूर रहने के लिए कहें। जो चीज इंसान हासिल नहीं कर सकता उसकी इंसान सबसे ज्यादा चाह रखता है। नंबर टू, अगर आप आमने सामने बात कर रहे हो तो थोड़ा पीछे हटकर बात करो। ऐसा करने पर वह सोचेगा कि यह दूर क्यों भाग रहा है। इस प्रकार वह आपसे मेंटली अट्रैक्ट होने लगेगा। तेरे पास दो ऑप्शन है, या तो पहला तू इस रील को स्क्रॉल करके चला जाए और हम एक दूसरे को दोबारा कभी नहीं मिलेंगे। दूसरा कि मुझे फॉलो कर ले। यकीन मान मैनिपुलेशन का बाप बना दूंगा और ऐसी बातें बताऊंगा जो डेली लाइफ में काम आएंगी।
ये दो डार्क मैनिपुलेशन टेक्निक जो तेरे बहुत काम आएगी, तो इस रील को सेव कर लो और मैनिपुलेशन का मास्टर बनना है तो इस टेक्निक को पूरा समझकर ही इस्तेमाल करना। वन, बी प्रेडिक्टेबल समटाइम्स। इसका मतलब तुम्हें सच में प्रेडिक्टेबल नहीं बनना है, बल्कि अपने प्लान्स में ऐसे ट्विस्ट ऐड करके तुझे फेक प्लान्स बनाने हैं जिसमें किसी को तेरे इविल प्लान्स पर डाउट ना हो और तुम्हारा बिहेवियर एक नॉर्मल बिहेवियर लगे, ताकि तेरे फेक प्लान्स में वो आसानी से फंस जाए और आखिर तक वो तुझ में कंफ्यूज रहे। टू, बी प्राइवेटाइज्ड योरसेल्फ। एक ग्रेट मैनिपुलेटर सामने वाले की सारी इंफॉर्मेशन लेगा जरूर, लेकिन कभी अपनी कोई इंफॉर्मेशन किसी के सामने जाहिर नहीं करेगा। उसे पता है कि कब, कितना, कहां, किसके सामने बोलना है, क्योंकि अगर तेरे ओपोनेंट को तेरे बारे में कोई इंफॉर्मेशन नहीं होगी तो वो कंफ्यूज रहेगा और तुम्हारे खिलाफ कोई अटैक प्लान नहीं कर पाएगा।
इस वीडियो में आप कुछ ऐसा सीखने जा रहे हैं जिससे आप दुनिया में बाकी लोगों से आगे बढ़ सकते हैं। हिटलर से लेके बाकी कई राजनेताओं ने इन dark psychology ट्रिक्स का यूज़ अपने कार्यकाल में करा है। पर उससे पहले एक Disclaimer, इन सभी टेक्निक्स का यूज़ आप किसी गलत काम के लिए नहीं करेंगे, बल्कि आप इनका यूज़ अपने आप को प्रोटेक्ट करने के लिए करेंगे उन लोगों से जो इस दुनिया में आज भी इन टेक्निक्स का यूज़ कर रहे हैं। dark psychology एक टर्म है psychology में, जिसमें ह्यूमन बिहेवियर को कंट्रोल करने के अलग अलग तरीके बताए गए हैं, जैसे कि परसुएशन, manipulation और बाकी तरह की चीज़ें। तो अब मैं बताने जा रहा हूँ वो पांच dark psychology की टेक्निक जिन्हें आप आज से ही यूज़ कर सकते हैं। Technique number one, fear mongering. लोगों में डर फैलाकर, उनके इमोशंस के साथ खेलकर अपना काम उनसे करवाना। जो तुम चाहते हो वो वो तुम्हारे लिए करेंगे, बस उन्हें एक बार डरा दो। जैसा कि हमने हिटलर के दौर में देखा था, उसने मीडिया और प्रोपेगेंडा का इस्तेमाल करके जूस को देश का सबसे बड़ा खतरा बना दिया, जिससे सभी नाजी उसके साथ हो गए और फिर हिटलर ने उनसे जंगें लड़वाई, कई देशों पर कब्जा किया। जैसा वो चाहता था हुआ। क्यों? क्योंकि लोग डर चुके थे। जूस को परसिक्यूट किया गया। क्यों? क्योंकि लोग डर चुके थे। आजकल भी हम फियर मॉन्गरिंग के एग्जाम्पल देख सकते हैं। लोगों में डर फैलाते हैं कि दूसरे धर्म का इंसान तुम्हें मार देगा, तुम खतरे में हो। पर ऐसा कुछ है नहीं, सिर्फ वो अपनी बात तुमसे मनवाना चाहते हैं, सिर्फ वो अपनी पावर बढ़ाना चाहते हैं। तो आगे से कभी भी किसी भी पॉलिटिकल या रिलीजियस लीडर की बातों में ना आए। लव बॉम्बिंग, ये एक ट्रैप है जिसमें लिटरली प्यार में फंसाया जाता है। पहले तुम दूसरे इंसान को बेशुमार प्यार देते हो, मतलब कि उनको कॉम्प्लीमेंट देते हो, गिफ्ट देते हो, बात अच्छे से करते हो, फुल अटेंशन देते हो। पर जैसे ही वो इन सब चीज़ों का एडिक्ट हो जाता है, इन सब चीज़ों का आदी बन जाता है, ट्रैप में फंस जाता है, तुम सब कुछ विड्रॉ कर लेते हो। अटेंशन देना बंद, कॉम्प्लीमेंट देना बंद, और तो और क्रिटिसाइज करने लगते हो, इम्पोर्टेंस देना भी ख़त्म कर देते हो। अब तुम खेल लो उस इंसान के दिमाग के साथ, क्योंकि वो इन सब चीज़ों का एडिक्ट हो चुका है, उन्हें ये सब चीज़ें चाहिए, वो अटेंशन का भूखा हो चुका है, उसे इम्पोर्टेंस चाहिए तुमसे। तो अब वो तुम्हारे पीछे भागेगा, उसे क्रेविंग होएगी इन सब चीज़ों की, जिससे वो तुम्हारा गुलाम बन जाएगा। तो अगर तुम किसी के गुलाम नहीं बनना चाहते तो इन बातों को ध्यान रखना। कोई भी इंसान आते ही तुम्हें बहुत ज़्यादा कॉम्प्लीमेंट दे, इसका मतलब वो कुछ ना कुछ तुमसे चाहता है। अच्छी बातें करे, इसका मतलब वो तुमसे कुछ चाहता है। कभी क्रिटिसाइज ना करे, इसका मतलब तुमसे वो कुछ चाहता है। Real friend criticise. Triangulation maths में पढ़ा था, लेकिन psychology में भी ट्रायंगुलेशन होता है। इसमें तुम किसी थर्ड पार्टी का इस्तेमाल करके अपना काम निकलवाते हो।
जैसे कि अगर तुम्हें अपनी वाइफ को जेलस या अपनी गर्लफ्रेंड को जेलस फील कराना है तो तुम किसी तीसरी लड़की को कॉम्प्लीमेंट करोगे उनके सामने, जिससे वो जेलस फील करेंगी। इसका इसके साथ साथ एक और तरह का इस्तेमाल है जिसमें आप इसे पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों तरीके से यूज़ कर सकते हैं। दो आदमियों की लड़ाई के बीच आपका सहारा बनना, आप चाहें तो उन दोनों की लड़ाई सुलझवा सकते हैं और चाहें तो अपने आप को सुपीरियर बना सकते हैं दोनों की नज़रों में, उन दोनों के सामने उन दोनों की बुराई करके। आपको ज़्यादातर पॉजिटिव पे करना है क्योंकि नेगेटिव बन के psychology का मिसयूज़ बिल्कुल ना करें। Technique number four, the foot in the door technique. इसका इस्तेमाल आप करते हैं जब आपको किसी से एक बहुत ज़्यादा बड़ी मदद चाहिए होती है। इसका इस्तेमाल करने के लिए आपको सबसे पहले एक छोटी मदद मांगनी है जिसे वो इंसान आसानी से दे सके, फिर आप बड़ी मदद मांग सकते हैं। इसका एग्जाम्पल बड़ा ही सरल है। मानिए कि आपको किसी दोस्त से दस हज़ार रुपये चाहिए, आप डायरेक्ट जाके दस हज़ार रुपये मांगेंगे, वो मना कर देगा। बजाय आप क्या कर सकते हैं, आप जाइए और उससे सौ रुपये मांगे या पाँच सौ रुपये मांगे, वो देगा। अब आपको जल्द से जल्द ये पैसे वापस कर देने हैं। अब यहाँ पे ट्रस्ट बिल्ड हो गया है और अब आप अगर उस इंसान से दस हज़ार रुपये मांगेंगे तो वो बिल्कुल आपको दस हज़ार रुपये देगा। इसी तरीके से आप the foot in the door technique का इस्तेमाल कर सकते हैं और अपने दोस्तों से मदद मांग सकते हैं। Technique number five, the scarcity principle. ये भी फियर मॉन्गरिंग की तरह डर का इस्तेमाल करके लोगों के भावनाओं के साथ खेलता है, जिसमें आप एक डर पैदा करते हो। डर किस चीज़ का? डर लोगों से बिछड़ जाने का, लोगों से पीछे रह जाने का। इन शॉर्ट आप इसे फोमो कह सकते हैं, फियर ऑफ मिसिंग आउट। कोई भी इंसान किसी से पीछे नहीं रहना चाहता, जिसकी वजह से आप उनके इस डर का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें आपको करना कुछ नहीं, बस दिखाओ कि जो भी चीज़ वो लेने जा रहे हैं बहुत कम बची है, ख़त्म होने पर है। एग्जाम्पल, बहुत सारे ब्रांड्स अपने लिमिटेड प्रोडक्ट निकालते हैं, लिमिटेड एडिशन निकालते हैं, या फिर बहुत सारे ब्रांड्स अपने प्रोडक्ट पे कहते हैं कि बस तीन बचे हैं ले लो, वरना तुम पीछे छूट जाओगे इस दुनिया से। बाकी लोगों ने ले लिया लेकिन तुम नहीं ले पाओगे। इस तरह से आप स्कार्सिटी प्रिंसिपल का इस्तेमाल कर सकते हैं, जिसमें किसी चीज़ की कमी को ही ताकत बनाया जाता है।
Dark psychology होती क्या है? Dark psychology आप ह्यूमन बिहेवियर को हैक करके लोगों के इमोशंस के साथ खेलते हैं, उसे ही dark psychology कहते हैं। अपने काम के लिए किसी भी इंसान के बिहेवियर के साथ खेलना dark psychology कहलाता है।
तो इससे बचे कैसे? इन सारी टेक्निक्स को जानने के बाद आप इनसे अपने आप को बचा सकते हैं उन लोगों से जो आज भी इन टेक्निक्स का यूज़ कर रहे हैं। पर उससे पहले एक छोटा सा Disclaimer, आपको सिर्फ इन टेक्निक्स का यूज़ अपने बचाव के लिए करना है, ना कि किसी को परेशान करने के लिए। ये टेक्निक्स किसी इंसान के दिमाग के लिए बहुत ज़्यादा हार्मफुल हो सकती हैं, तो प्लीज़ किसी की मेंटल हेल्थ के साथ ना खेलें, बल्कि अपना बचाव करें। अथॉरिटी, अथॉरिटी में हम अपना एक बायस देखते हैं जिसमें लोग उन लोगों पर ज़्यादा भरोसा करते हैं जो उस फील्ड के प्रोफेशनल या एक्सपर्ट होते हैं। एग्जाम्पल, अगर कोई इंसान आपसे किसी प्रोडक्ट को यूज़ करने के लिए कहे जो आयुर्वेदा से रिलेटेड है तो आप नहीं करेंगे। इसी प्रोडक्ट को एक बाबा रेकमेंड कर दे तो आप बिल्कुल उस प्रोडक्ट को लेंगे। ऐसा हमने टीवी पे देखा है और इसी का फायदा उठाया 1920 में the father of propaganda doctor Edward Bernays में। 1920 में अमेरिका में बेकन की सेल रैपिडली गिरती जा रही थी। डे बाय डे बहुत सारी कंपनियां बंद हो रही थी और लोग बागों ने बेकन खाना छोड़ ही रखा था। इसी बीच एंट्री होती है father of propaganda the doctor Edward Bernays की। उन्होंने एक नई मुहिम चलाई, एक नया कैंपेन चलाया the healthy start of the day के नाम से, जिसमें उन्होंने बहुत सारे साइंटिस्ट को इकट्ठा करा, बहुत सारे डॉक्टर्स को इकट्ठा करा और उनसे फेक रिसर्च पेपर बनवाए, जिसमें कहा गया कि आपका ब्रेकफास्ट आपके दिन का सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट मील है और उसको आपको हैवी कंज्यूम करना है डेली। जिससे हुआ क्या, जिससे बेकन की सेल रैपिडली बढ़ गई और तो और लोग बागों का आज तक ब्रेकफास्ट हैवी होता है अमेरिका में। बेकन एंड एग्स आज भी अमेरिका का क्लासिक ब्रेकफास्ट माना जाता है जो काफ़ी हैवी होता है। तो इसी तरीके से authority can be use to manipulate और मिसलीड पीपल। आपको इन लोगों से बचना है। अपने आप से पूछें क्या ये प्रोडक्ट वाकई में अच्छा है या फिर सिर्फ एडवर्टाइजमेंट है, और इसे ही फैंटम अथॉरिटी कहते हैं। सोशल प्रूफ प्रिंसिपल, इसमें हम देखते हैं अपना मंकी माइंड। मंकी माइंड कैसे? हम ज़्यादातर लोगों को देखकर अपने विचार बनाते हैं, अपना डिसीजन लेते हैं, चाहे किसी रेस्टोरेंट की पॉपुलैरिटी हो या किसी मोस्ट सी चीज़ को ओवर हाइप करना। इसी तरीके से रेड बुल ने भी हमारे दिमाग को समझा और अपने मार्केटिंग कैंपेन चलाया, जिसमें रेड बुल ने खाली कैनों को जगह जगह पर रख दिया और हमें लगा कि रेड बुल ज़्यादा कंज्यूम करी जा रही है, जिससे लोगों के बीच क्यूरियोसिटी बनी कि हमें भी एक बार रेड बुल टेस्ट करनी चाहिए, और यही रेड बुल के रैपिड सक्सेस का कारण बना।
साथ ही साथ चाय सुट्टा बार ने भी कुछ इसी प्रकार की टेक्निक अपने बिजनेस मॉडल में यूज करी, जहां पर चाय सुट्टा बार के फाउंडर ने अपने दोस्तों को इकट्ठा करके अपने कैफे पर बुलाया और फ्री चाय पिलाई, जिससे लोगों को लगा कि यहाँ पे तो बहुत ज़्यादा रश रहता है, इसका मतलब यहाँ पे प्रोडक्ट अच्छा होगा। ऐसे ही लोग जब टिकट लेने के लिए लाइन में लगते हैं तो वो भी एक सोशल प्रूफ का ही एग्जाम्पल होता है। ये सारे तो पॉजिटिव यूज होते हैं सोशल प्रूफ के। There is one negative use of social proof also, जिसमें हम देखते हैं सोशल मीडिया पे बढ़ रहे फेक फॉलोअर, जहाँ पे आधे से ज़्यादा क्रिएटर फेक फॉलोअर्स रखते हैं। अगर आप किसी क्रिएटर को देखते हैं जिसके 40 मिलियन फॉलोअर हैं तो उनमें से 75% फेक होते हैं। पर ऐसा वे क्यों करते हैं? क्योंकि हम लोग उन लोगों को ज़्यादा रिस्पेक्ट और ज़्यादा वैल्यू करते हैं जिनके ज़्यादा फॉलोअर होते हैं। आज की मेंटलिटी ऐसी है, हमें लगता है जिसके जितने ज़्यादा फॉलोअर वो उतना बड़ा ज्ञानी और उसकी नॉलेज उतनी ज़्यादा प्योर है, पर ऐसा नहीं है। फेक फॉलोअर दिखाकर आपको सिर्फ ललचाया जा रहा है और कुछ नहीं। रेसिप्रोसिटी, इसमें हम समाज का एक बहुत ही ज़्यादा यूज्ड कल्चर देखते हैं जिसमें हम एहसान करते हैं और एहसान उतारते हैं। जब तक हम किसी का एहसान उतार ना दे हमारे दिल को सुकून नहीं मिलता। और इसी का फायदा उठाकर बहुत सारी कंपनीज रेसिप्रोसिटी को एज अ टूल यूज करती हैं। जैसे कि हमने बहुत सारे पब्लिक मॉल्स में भी देखा है जहां पर आपको फ्री सैंपल्स दिए जाते हैं किसी प्रोडक्ट के ताकि आप उन्हें खरीद सको, और इससे चांसेस भी ज़्यादा हाई हो जाते हैं। जब आप एक आइसक्रीम को टेस्ट करते हैं तो आप उसे खरीदते भी हैं क्योंकि आप जलील फील करते हो जब तक वो खरीद ना लो, आप उसके फ्री सैंपल का भुगतान ना कर दो, आप बहुत जलील फील करते हो। पर इसका यूज कई बार बहुत ज़्यादा इविल भी हो सकता है, जैसे कि रिश्वत। लोग बाग किसी इंसान को गिफ्ट देकर, पैसे देकर इतना दबा देते हैं, इतना दबा देते हैं कि वो किसी बात को रेसिस्ट नहीं कर पाता। वो उनके एहसान के तले दब चुका है और वो अब सब कुछ करेगा जो वो कहेंगे। प्रोजेक्शन, इसमें इंसान अपनी गलतियां, अपनी खामियां दूसरे के ऊपर थोपता है। जैसे कि कोई इंसान कहे अपनी गर्लफ्रेंड से कि तू मेरे ऊपर चीट कर रही है, जबकि वो खुद उस पर चीट कर रहा है कि सारे अफेयर्स के साथ। ऐसे ही एग्जाम्पल हम देखते हैं पॉलिटिशियन में, जहां पर वो खुद ही कमियों को किसी और के ऊपर टाल देते हैं, किसी पास्ट में रहे लीडर के ऊपर टाल देते हैं कि उसकी गलती है, उसकी वजह से आज ये हो रहा है। पर ऐसा कुछ नहीं है, वो तुम्हारी नाकामियां है, वो सिर्फ तुम्हारी नाकामियां है।
सो बेसिकली आप इसमें अपनी गलतियों को किसी और के ऊपर प्रोजेक्ट करते हैं, अपने सेल्फ को किसी और के ऊपर प्रोजेक्ट करते हैं। ऐसे ही बहुत सारे पेरेंट्स भी करते हैं, जब उनकी कोई ख्वाहिश पूरी नहीं होती है, उन्हें जो उन्हें बनना था वो नहीं बन पाते, तो वो चाहते हैं कि उनका बच्चा उनके लिए वो करे। वो अपना सेल्फ किसी और के अंदर प्रोजेक्ट कर रहे हैं, मतलब किसी और के अंदर देख रहे हैं। रिवर्स psychology, इसमें आप अपना काम निकलवाते हैं लोगों से इनडायरेक्टली। आप उन्हें वो ऑर्डर करते हैं जो आप चाहते हैं नहीं हैं, बल्कि बिल्कुल अपोजिट ऑर्डर करते हैं। लाइक अगर आप चाहते हैं बैठ जाओ तो आप कहोगे खड़े हो जाओ और चले जाओ यहाँ से, तो बैठ जाएंगे। वो अगर आप चाहते हो कि वो तुमसे बात करें तो उनसे कहो कि मुझसे बात मत करो, अभी मैं बिजी हूँ। वो चाहेंगे फिर बात करना। इसका यूज़ बचपन में मैंने बहुत करा है। मुझे पता लग गया था कि जो भी मैं कहता हूँ अपनी बहन से वो नहीं करती। तो जब भी हम टीवी देखते थे और मुझे कोई चैनल पसंद नहीं आता था तो मैं उससे कहता था कि इसी पे लगा रहने दियो वरना मैं तुझे मार दूंगा। ऑफकोर्स कोई भी इंसान ऑर्डर लेना पसंद नहीं करता, वो भी नहीं करती थी, तो वो उस चैनल को चेंज कर देती थी। मेरा काम भी हो जाता था और उसे पता भी नहीं लगता था। ये टेक्निक मैंने काफ़ी सालों से यूज़ करता आ रहा हूँ, आप भी करें, पर not for wrong purpose. Isolation, ये एक बहुत ज़्यादा अच्छी टेक्निक हो सकती है अगर आपको किसी के दिमाग में अपना पर्सपेक्टिव भरना है। इसमें आप इंसान को उसके support system like family, friends और बाकी दुनिया से अलग कर देते हैं और अपना पर्सपेक्टिव उनके दिमाग में भर देते हैं। जैसे कि हम देखते हैं नॉर्थ कोरिया में। नॉर्थ कोरिया में सिर्फ दो ही न्यूज़ चैनल हैं जो उन्हें बाहरी दुनिया से अलग कर देती है, और उन दो न्यूज़ चैनल पे भी सिर्फ एक ही एजेंडा चलाया जाता है जिसमें हमेशा उनके लीडर, उनके सुप्रीम लीडर को डिफेंड करते हुए देखा जाता है। जहाँ पे वो कुछ भी कर दे, मीडिया उनके सपोर्ट में ही बोलेगी, अगर नहीं बोलेगी तो मार जाएगी। ब्रेन वॉशिंग में भी आइसोलेशन का एक बड़ा ही अहम किरदार होता है, जिसमें इंसान को बाहरी दुनिया से, सेम बाहरी दुनिया से अलग कर दिया और उसके दिमाग में एक पार्टिकुलर पर्सपेक्टिव बिठाया गया। Some of the narcissist abusers भी यही करते हैं। इंसान को सबसे पहले उसके सपोर्ट सिस्टम से अलग किया, फिर उसकी कमियों को उसके सामने लाए, उसको इनसिक्योर बनाया और अपने पे डिपेंड कर लिया, और फिर वायलेशन, फिर domestic violence. These all things we see every day in our life, but हम फोकस नहीं कर पाते। और अब मुझे लगता है कि आप इन सारी टेक्निक्स को जानने के बाद फोकस कर पाओगे और देख पाओगे कि दुनिया में कैसे क्या चल रहा है। I hope कि ये वीडियो आपको समझ में आई होगी।